हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत आप सभी का R.T. LECTURES के यूट्यूब एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर। स्टूडेंट्स से हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Anatomy एंड फिजियोलॉजी की। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने Anatomy की लैंग्वेज के अंदर दो पॉइंट्स को कवर अप किया था, बॉडी की पोजीशंस को और बॉडी के अंदर कितने प्रकार के प्लेन्स होते हैं उनकी बात की थी। देखिए, लैंग्वेज ऑफ Anatomy को कंटिन्यू करते हुए आज हम बात करेंगे Anatomy की टर्मिनोलॉजी के बारे में, या कहें हम एनाटॉमिकल टर्मिनोलॉजी, यानी Anatomy के अंदर ऐसे टर्म्स जिनका यूज हम करते हैं किसी भी एक पार्टिकुलर स्ट्रक्चर को डिस्क्राइब करने के लिए या उसको पूरी तरह उसकी संरचना बताने के लिए कि किस प्रकार से वो बॉडी के अंदर लाई करती है, कहाँ पे उसकी पोजीशन होती है। तो ये सब जो टर्मिन टर्म्स यूज किए जाते हैं उसको डिस्क्राइब करने के लिए किए जाते हैं पार्टिकुलर, जैसे कि किसी ऑर्गन को डिस्क्राइब करना हो या फिर किसी बोन को डिस्क्राइब करना हो, तो ये सभी जो टर्म्स होते हैं उनको डिस्क्राइब करने के लिए यूज किए जाते हैं। तो ये हमें पता होना चाहिए कि कौन-कौन से टर्म्स हैं। देखिए, Anatomy क्या होती है कि बिना किसी टर्मिनोलॉजी के Anatomy पढ़ना नामुमकिन होता है। तो जो टर्मिनोलॉजी होती है, प्लेन्स वगैरह होते हैं, पोजीशंस होती हैं, तो ये सब होता है ना, वो बेसिक होता है Anatomy एंड फिजियोलॉजी के लिए। तो ये सब चीज़ें हमें देखना, बिल्कुल समझना बहुत ज़रूरी होता है हमारे लिए Anatomy पढ़ने से पहले। यानी कि हम कह सकते हैं कि ये Anatomy का बेसिक होता है, यानी उसका आधार बनाता है ये Anatomy का। तो एनाटॉमिकल टर्मिनोलॉजी की हम बात करें तो देखिए, टर्मिनोलॉजी क्या है कि एक तो Head,Neck और ट्रंक के लिए दी जाती है, ठीक है, इसके लिए टर्मिनोलॉजी होती है अलग से। और अपर लिम्ब यानी कि ऊपरी लिम्ब होते हैं, उपांग होते हैं, उनकी अलग होती है, और लोअर लिम्ब के लिए कुछ अलग तरीके से यूज की जाती है, ठीक है। तो इन सबको वन बाय वन करके हम कंप्लीट करेंगे। तो आज तो ये बेसिकली क्या रहेगा हमारा कि जो फर्स्ट जो टर्मिनोलॉजी है, यानी कि ट्रंक, नेक एंड हेड, इनकी जो टर्मिनोलॉजी है उसको आज की इस वीडियो लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे। एंड जो बाकी की जो दो अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब की टर्मिनोलॉजी है वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम कंप्लीट करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को हम। तो देखिए, anatomical terminology for trunk, neck and head. देखिए, हमारी बॉडी के अंदर क्या है, तीन रीजन होते हैं, तीन ऐसे क्षेत्र होते हैं, ये क्षेत्र रीजन होते हैं जो कि बॉडी को डिस्क्राइब करते हैं हम उनके थ्रू, ठीक है। पहला जो क्षेत्र होता है या रीजन होता है Head,Neck, ठीक है। अब ये देख पा रहे हैं यहाँ से लेके ये देखिए पोर्शन Head,Neck, यानी ये गर्दन और जो सिर का वाला पोर्शन है वो इसके अंदर आ गया। उसके बाद में है ट्रंक। अब देख पा रहे हैं ये ट्रंक का है, देखो ट्रंक के अंदर कौन-कौन से जो, अ, रीजन लाई करते हैं। अब देखो इसको, इसको भी चार तरीके से डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है थोरैक्स। अब ये देखो ये ब्लू कलर के अंदर कुछ बैंगनी कलर में, वॉलेट कलर के अंदर कुछ दिख रहा है आपको ये, ठीक है। तो यहाँ से जो इतना वाला पोर्शन है इसका, तो ये कौन सा है इसका थोरैक्स रीजन। एंड जो अब्डोमेन रीजन है, ये जो आप देख पा रहे हैं एकदम येलो कलर वाला, ये अब्डोमेन रीजन है, ठीक है। फिर ये नीचे जो यहाँ पे है ये इतना इसका पेल्विस रीजन होता है, ठीक है।
पेल्विस रीजन के बाद में होते हैं पेरिनियम, ठीक है। तो ये जो चार होते हैं, ये रीजन होते हैं, वो ट्रंक रीजन के अंदर लाई करते हैं। थर्ड है लिम्ब, लिम्स के अंदर अपर लिम्स आ गए एंड लोअर लिम्स आ गए, ठीक है। देखिए आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि किस तरह से हम एक्सियल रीजन में और अपेंडिकुलर रीजन में भी इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। देखिए एक्सियल रीजन में तो Head,Neck and ट्रंक आ जाती हैं, ठीक है। हेड भी आ गई, नेक भी आ गया और ये ट्रंक का पोर्शन भी आ गया। ये तो हो गया एक्सियल रीजन में। और जो अपेंडिकुलर यानी उपांगीय रीजन होता है हमारा, जो कि एक्सियल रीजन से कनेक्टेड होता है, जिसकी ओरिजिन कहाँ से होती है, एक्सियल रीजन से, तो उसे अपन कहते हैं उपांगीय रीजन। तो इसके अंदर अपर लिम्ब लोअर लिम्ब आ जाते हैं, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ बात करेंगे वेंट्रल और एंटीरियर की, ठीक है। वेंट्रल यानी कि अधर सतह या फिर अग्र सतह, ठीक है, उसकी हम बात करें या सरफेस की बात करें तो आप देख पा रहे हैं कि ये क्या होता है कि फ्रंट का जो ट्रंक, नेक और जो फेस होता है उसका फ्रंट पार्ट होता है, यानी फ्रंट वाला जो पोर्शन होता है ना इसका, ये देख पा रहे हैं, ये अपना क्या है, हेड, ये नेक है और ये अपना ट्रंक है, ठीक है। इसके जो सामने वाला पोर्शन होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, वेंट्रल या फिर एंटीरियर पोर्शन, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो जितना भी पोर्शन दिखाया गया है यहाँ तक का, ठीक है, ये कौन सा पोर्शन है, वेंट्रल या फिर एंटीरियर सरफेस, ठीक है। देखिए इसी को क्या बोलते हैं, फ्लेक्सर सरफेस भी बोलते हैं, क्योंकि जब हम नीचे की तरफ झुकते हैं तो ये बॉडी हमारी है यहाँ से फ्लेक्स होती है, आगे की तरफ फ्लेक्स होती है, और पीछे की तरफ है ना बॉडी हमारी, जब पीछे की तरफ हम झुकते हैं तो पीछे की तरफ क्या होती है, बॉडी एक्सटेंड होती है, और आगे की तरफ क्या होती है, फ्लेक्स होती है। तो इसी को ही हम क्या बोलते हैं, फ्लेक्सर रीजन या फिर वेंट्रल रीजन या फिर एंटीरियर रीजन, ठीक है। एक होता है अपना डोर्सल रीजन, ठीक है। डोर्सल रीजन क्या होता है, अब ये भी देख लेते हैं अपने यहाँ पे। अब ये जो बॉडी का जो ट्रंक, नेक और जो फेस है उसके पीछे वाला यानी कि बैक रीजन होता है उसको अपन क्या बोलते हैं यहाँ पे, डोर्सल रीजन। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का रीजन, ये कौन सी किसमें आता है अपने डोर्सल रीजन में, या फिर इसी को कहते हैं अपन एक्सटेंसर सरफेस या फिर पोस्टीरियर सरफेस, ठीक है। पोस्टीरियर रीजन या पोस्टीरियर सतह या फिर एक्सटेंसर सरफेस या फिर एक्सटेंसर एक्सटेंड होने वाली सतह, ठीक है। डोर्सल हो गई, इसी को डोर्सल कह देते हैं, अधर सतह, पश्च सतह बोलते हैं इसको, सॉरी, अधर तो किसको बोलते हैं, वेंट्रल को बोलते हैं अपन, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वेंट्रल, ये वाली वेंट्रल हो गई और ये डोर्सल हो गई, ठीक है। जब भी अगर टर्मिनोलॉजी आए अपने पास तो वेंट्रल की बात करें तो समझना, समझना है अपने को कि जो अग्र सतह है अपने बॉडी की या फ्रंट सरफेस है उसकी बात कर रहे हैं। अब जब डोर्सल रीजन आए तो इसका मतलब है कि जो पार्श्व सतह है, पीछे वाली जो बैक सतह होती है अपनी बॉडी की, उसके बारे में बात कर रहे हैं, या फिर पोस्टीरियर भी उसी का भी मतलब सेम होता है।
अब देखिए यहाँ पर अब दूसरी टर्मिनोलॉजी देखते हैं हम, मीडियल। मीडियल क्या होता है? अब देखिए हमने पढ़ा था पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर कि जो एमएसपी होता है वो बॉडी को इक्वल टू हाफ के अंदर डिवाइड करता है। अब ये देखो ये मिड लाइन होती है ना, इसी को अपन क्या करते थे वहाँ पर एमएसपी, मिड सेजाइटल प्लेन, जो कि बॉडी को टू इक्वल हाफ के अंदर डिवाइड करता है। अब देखिए इसके पास हम आएंगे, ठीक है, close to the median plane. जब मीडियन प्लेन की तरफ हम आएंगे तो उसके लिए हम टर्म यूज करेंगे मीडियल, ठीक है। और जब इससे मीडियन प्लेन से हम दूर की तरफ जाएंगे तो उसके लिए यूज करेंगे लेटरल टर्म, ठीक है। तो ये दो टर्मिनोलॉजी होती है यहाँ पर, मीडियल एंड लेटरल कब यूज करते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं सुपरफिशियल एंड डीप। देखिए सुपरफिशियल तो क्या होता है, स्किन के कंपैरिजन में यूज किया जाता है। ये जो स्किन के पास में होगा या फिर स्किन की ओर होता है तो उसके लिए हम टर्म यूज करते हैं सुपरफिशियल, यानी कि क्लोज टू the skin या टुवर्ड the body surface या स्किन, ठीक है। डीप होता है, अब डीप किसके लिए यूज करते हैं? डीप होता है कि स्किन से दूर की तरफ, अवे फ्रॉम स्किन या फिर away from the body surface. देखिए बॉडी की सरफेस कौन सी है, ये वाली है, इससे हम दूर की तरफ जा रहे हैं, अंदर की तरफ जा रहे हैं बॉडी के अंदर, तो डीपर जितना अपन बॉडी के अंदर चलते जाते हैं तो उतना ही डीपर जो टर्म यूज किए जाते हैं उन जो भी टिश्यूज वगैरह होते हैं उनके लिए, ठीक है। तो सुपरफिशियल यानी कि सरफेस सतह के पास, डीपर यानी कि अंदर की तरफ, ठीक है, डीप होना, गहरा होना। इप्सीलेटरल और कॉन्ट्रालेटरल क्या होता है ये भी देख लीजिए आप। देखिए ipsilateral is on the same side of the body as another structure. अब देखिए इप्सीलेटरल का मतलब है कि कोई दो अलग स्ट्रक्चर्स हैं वो वो भी सेम साइड है तो उसको अपन क्या बोलेंगे, इप्सीलेटरल। जैसे कि अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब, वो भी कौन से, लेफ्ट वाले, राइट वाले, तो ये क्या है, इप्सीलेटरल है, ठीक है। इसी प्रकार से कॉन्ट्रालेटरल होता है, ठीक है, is on opposite side of the body from other another structure. अब देखिए अलग अलग स्ट्रक्चर है लेकिन अलग अलग है, ठीक है। जैसे कि ये अपर लिम्ब है, ये लोअर लिम्ब है, ये दोनों ही इप्सीलेटरल है, कॉन्ट्रालेटरल है, सॉरी कॉन्ट्रालेटरल मतलब अलग अलग साइड की तरफ है बॉडी के, ठीक है। इसको इसके लिए यूज करेंगे हम कॉन्ट्रालेटरल। नेक्स्ट देखिए इन्वेजिनेशन और इवेजिनेशन। इन्वेजिनेशन का मतलब तो क्या होता है कि किसी चीज़ को अपने अंदर समा लेना। देखिए कुछ सेल्स की भी प्रॉपर्टी होती है, जैसे फैगोसाइट्स होती हैं जो बैक्टीरिया को एंगल्फ कर जाती हैं, तो उनकी भी जो प्रवृत्ति होती है उनके लिए भी जो वर्ड यूज किया जाता है इन्वेजिनेशन का वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है। यानी कि प्रोजेक्शन इनसाइड, यानी कि किसी सेल के अंदर भी अगर प्रोजेक्शन इनसाइड यानी अंदर की तरफ कोई प्रवर्ध बनता है या प्रोजेक्शन बनता है तो उसको अपन यूज करेंगे, उसके लिए वर्ड इन्वेजिनेशन। एक होता है इवेजिनेशन। इवेजिनेशन यानी कि जो आउटसाइड प्रोवर्ध बनता है या फिर प्रोजेक्शन बनता है तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे ईवेजिनेशन। ठीक है, तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम इतना ही कंप्लीट करेंगे। बाकी का जो रिमेनिंग पोर्शन बचा है अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब की टर्मिनोलॉजी, वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर हम कंप्लीट करेंगे। तो कैसी लगी आपको वीडियो लेक्चर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो लेक्चर्स की नोटिफिकेशन से आप अपडेट रहें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के।